दोस्तों फाइनली टीवीएस ने अपनी Apache R T R two hundred four V में एक अपग्रेड किया है, जिसके बारे में आपको इस वीडियो में जानने को मिलेगा। तो बिल्कुल इस वीडियो को स्किप ना करें, क्योंकि ये वीडियो काफ़ी क्विक सा छोटा सा वीडियो होने वाला है। तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले मैं बता दूं, जो टीवीएस कंपनी है ये इंडियन ब्रांड है, जो अपनी इंडिया में अपनी बाइक और स्कूटर को सेल करती है। तो यहाँ पे जो आने वाले टाइम में जो 2022 का TVS Apache R T R two hundred four V होने वाला है, उसमें कंपनी ने कुछ बदलाव किए हैं। तो सबसे पहले मैं बता दूं, इसमें जो है आपको एक एक ही बदलाव देखने को मिलेगा, जो कि छोटा सा अपग्रेड इन्होंने किया है। इसमें जो है आपको 204V में अब आपको जो डीआरएल है उसमें न्यू हेडलाइट का सेटअप देखने को मिल जाता है। मतलब यहाँ पे आपको सिर्फ हेडलाइट में न्यू चेंज देखने को मिलेगा, जो कि कुछ टाइम पहले जो टीवीएस की Apache R T R one sixty four भी है उसमें इस तरह का हेडलाइट को पेश किया था कंपनी ने। तो सेम आपको वही हेडलाइट का लुक अब आपको 204V में देखने को मिलेगा, जो कि हेडलाइट में जो डीआरएल है उसको थोड़ा सा पोजीशन को चेंज किया गया है। सिर्फ इसमें आपको हेडलाइट का ही चेंज देखने को मिलेगा। और भी कोई अगर चेंजिंग के बारे में बात करें तो यहाँ पे कंपनी ने कोई भी चेंज नहीं किया है। बाकी जो भी मैकेनिकल पार्ट्स है और डिज़ाइन लुक है बिल्कुल पहले की तरह सेम रखा गया है। तो यहाँ पे सिर्फ यही छोटा सा बदलाव किया गया है। साथ ही कंपनी ने यहाँ पे दो वेरिएंट में इसको लॉन्च किया है, सिंगल चैनल एबीएस और डुअल चैनल एबीएस। तो चलिए हम इनके प्राइस के बारे में बात कर लेते हैं। जो सिंगल चैनल एबीएस है उसका एक शोरूम प्राइस है एक लाख तैंतीस हज़ार आठ सौ चालीस रुपये। और वहीं अगर आप डुअल चैनल एबीएस के बारे में बात करें उसके प्राइस के बारे में, तो डुअल चैनल एबीएस का एक लाख अड़तीस हज़ार आठ सौ नब्बे रुपये एक शोरूम इसका प्राइस पड़ता है। तो आने वाले टाइम में मतलब 2022 में जनवरी से अब आपको ये बाइक देखने को मिलेगी नए हेडलाइट के साथ। तो ये एक छोटा सा क्विक सा अपडेट वाला वीडियो है। बाकी कलर के बारे में बात करें तो कंपनी यहाँ पे आपको तीन कलर ऑप्शन प्रोवाइड करती है, जो कि है मैट ब्लू और एक है वाइट और एक है ग्लोसी ब्लैक। तो ये तीन कलर ऑप्शन आपको देखने को मिल जाते हैं। बाकी पहले की तरह ही फीचर जो है बिल्कुल सेम रखा गया है। आपको राइडिंग मोड्स मिलते हैं और एडजस्टेबल जो सस्पेंशन है वो मिल जाते हैं। तो यही छोटा सा अपडेट किया है कंपनी ने, जिसके बारे में मैंने आपके साथ शेयर कर दिया है। तो आप मुझे कमेंट करके बताएं क्या आपको ये अपग्रेड अच्छा लगा या कंपनी को और भी कुछ नए चेंज करना चाहिए था। तो चलिए, अगर आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी लगती है तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं किसी और नए वीडियो में नए अपडेट के साथ। तब तक के लिए RIDE WITH BIKE.